जन सुराज पदयात्रा के दौरान सारण जिले में एक आम सभा को संबोधित करते हुए जय बिहार जय जय बिहार का नारा लगवाने के बाद प्रशांत किशोर ने कहा कि हम कोई भी नारा बिना किसी मतलब के नहीं लगवाते हैं। 2013-14 में आधे से ज़्यादा बिहार और देश के लोग मोदी जी का नाम नहीं जानते थे। उसके बाद 2014 में मैंने एक नारा दिया, हर हर मोदी घर घर मोदी। ये बिहार का नारा इसलिए लगवा रहे हैं क्योंकि बिहार के लोगों का आत्मसम्मान मर गया है। जब हमारे बच्चे बाहर जाते हैं पढ़ने के लिए और मजदूरी करने के लिए तो उनको वहाँ कोई भी गाली दे देता है, जिसका मन होता है वो उसको थप्पड़ मार देता है। हम ये नारा इसलिए लगवा रहे हैं ताकि बिहार के लोग को अपनी मिट्टी के गौरव का और सम्मान वापस दिला सके। बिहार के लोग बेवकूफ़ नहीं है, यहाँ के नेताओं ने हमें बेवकूफ़ बना दिया है। बिहार में आज 3 साल की डिग्री 5 साल में मिल रही है। ऐसी डिग्री लेकर बिहार के लड़के मजदूर नहीं तो क्या कलेक्टर बनेंगे?
तो नारा दिया हर हर मोदी घर घर मोदी। तो ये बिहार के नारा काहे लगवावत है? जय बिहार। तो हम बिना मतलब के कोई तरवा ध्यान से देखो तो पता चली कि बिहार में 100 में 90 आदमी के पास की तीनों में कुछो नहीं है। राउर लड़का गांव में या जब पढ़े जाता तो राउर लड़का पढ़त नहीं थे, वो पिलुआ वाला खिचड़ी खाता, स्कूल में गई खिचड़ी खा के चल आए। आ कुछ आदमी बाहर जरा कुछ साधन व्यवस्था बा, अगर राउर लड़का प्राइवेट स्कूल में भी पढ़ता तब वो जो कोनो पढ़ाई नहीं थे हो। लड़का कॉलेज में गई ओजा 3 बरिस के डिग्री 5 बरिस में लेके घरे चल आए, पढ़ाई कॉलेज में भी नहीं थे हो। तो जब आपका बच्चा पढ़ेगा ही नहीं तो मजदूर ना बनी तो डॉक्टर इंजीनियर कलेक्टर बनी, उसको तो मजदूर ही बनना पड़ेगा। और पूरा बिहार में सरकार 40,000 करोड़ रुपया हर साल खर्च कर रहा बा शिक्षा पे व्यवस्था पर, ताकि गरीब से गरीब आदमी का भी बच्चे को पढ़ने का सुविधा रहे। लेकिन इतना चोरी बा, इतना लूट बा, इतना कुव्यवस्था बा कि 40,000 करोड़ रुपया हमनी के खर्चा होता, लेकिन 40 गो लड़का भी बढ़िया देखल पढ़ के निकल। तरवा ध्यान से देखो तो पता चली कि बिहार में 100 में 90 आदमी के पास की तीनों में कुछो नहीं है। राउर लड़का।